मुंबई में 26 नवंबर 2008 को हुए आतंकी हमले ने देश ही नहीं पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था उस रात एक आएक मुंबई गोलियों की आवाज से दहल उठी थी चार दिनों तक आतंगवादियों की ओर से की गई गोली बारी और सिलसिलवार धमाकों में 18 सुरक्षा कर्मी समेट लगभग 186 लोग मारे गए थे जबकि 300 से ज़्यादा लोग घायल होए थे 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के वर्ल ट्रेट सेंटर पर होए आतंकी हमले के बाद ये सबसे बड़ा आतंकी हमला था भारत के साथ साथ ये आतंकी हमला अमेरिका और इसराइल के लिए भी बड़ा जटका था क्योंकि 26 गयारा आतंकी हमले में 6 अमेरिकी यहूदियों ने भी अपनी जान गवाई थी इस आतंकी हमले में यहूदी बच्चा मोशे जिन्दा बच गया था जबकि उसके माबाप को जान गवानी पड़ी थी पियम मोदी ने 26 गयारा हमले में चमतकार ये रूप से बचे इसराइली बच्चे मोशों से मुलाकाद दिखी थी 26 गयारा 2008 को मुंबई के कुलाबा में चबाड हाउस को आतंकियों ने खास्तोर से निशाना बनाया था यहूदियों की इस प्रमुक इमारत को नरीमन हाउस के नाम से भी जाना जाता है अमेरिका और इसराइल ने उसी दिम ठान लिया था कि वो खुद 26 गयारा के गुनागारों को छोड़ेगा नहीं 26 गयारा का वो दिन और आज का दिन 26 गयारा आतंकी हमले का मास्टर माइड हाफिस साइद और उसके लशकर की उल्टी गिंती शुरू हो गई है हाली में 26 सतंबर को ये खबर आई थी कि हाफिस साइद का बेटा कमालुदीन साइद गया है उसे किरनाप कर लिया गया है मेडिया रिपोर्ट्स को मताबक उसकी हत्या हो चुकी है टार्गेट किलिंग हो चुकी है अब एक हफ़ता भी नहीं उज़रा था कि हाफिस साइद का करीबी और राजदार मुफ्ती कैसर फारुक का भी बंदूग धालियों ने हत्या कर दी और अब ख़बर आ रही है कि हाफिस साइद का वेहनोई और चब्विस ग्यारा मुंबई आतंकी हमले का आरोपी अब्दुलरह्मान मक्की भी लापता हो गया है यानि हाफिस साइद के कुन्बे का खात्मा हो रहा है और अब तो हाफिस साइद को भी मौत का डर सताने लगा है इसराइल की खूफे अजनसी मुसाद के बारे में कहा जाता है कि वो जो ठान लेती है उसे करके ही दम लेती है दरसल इसराइल एक यहूदी देश है और मुंबई के 26 ग्यारा अतंकी हमले में 6 यहूदी मारे गए थे इसराइल यहूदियों की मौत का बदला उनके गुनाहगारू से चहता है इसराइल कहता आया है कि वो 26 ग्यारा के गुनाहगारू को छोड़ेगा नहीं बहाप्रधान मंत्री वेंजिमिन नेत्यू यहू कई बार कह चुके हैं कि 26 ग्यारा आतंकी हमले के दोशी कीमत जरूर चुकाएंगे इसराइल संसत के स्पीकर आमिर ओहाना भी 26 ग्यारा आतंकी हमले को लेकर बड़ा बयान दे चुकी है उन्होंने हाल ही में कहा था कि मुंबई हमले के साज़िश करताओं को भारी कीमत चुकाने पड़ी ओहाना ने कहा कि भारत और इसराइल दोनों के समक्ष आतंगवाद सबसे बड़ी समस्या है और दोनों देश मिलकर इस से निप्टेंगी इसराइली सांसद ने कहा था कि मुंबई के चबार हाउस पर हमला भारत और इसराइल के साजा दुखों का प्रतीक है आतंगवाद के खलाफ लड़ाई सभी आजाद देशों की जरूरत है विशेश रूप से भारत और इसराइल जैसे देशों के लिए तो क्या ये माना जाए कि इसराइल की खूफिया एजिंसी मौसाद 26-11 आतंग की हमले का बदला लेनी के लिए एक खास ऑपरेशन में जुटी हुई है वो हाफिस साईद के लशकर को क्रैक डाउन करने में जुटी है फिलाल जिस तरह से हाफिस के खुनवे से एक-एक हो रहा है उसके बाद आतंग की हाफिस साईद को भी अपनी मौत का डर जरूर सता रहा होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए साधी बने रहे टाइमस नारन भारत डिजिटल पैटफॉर्म के साथ नमस्कार